हाँ जी, स्वागत है चाय और Code में। काफ़ी दिन हो गए। जैसे ही आप सोचते हैं कि अब मैं बहुत सारे वीडियोस बनाऊंगा, पूरी कायनात जुट जाती है इस बात को लेके कि अब वीडियोस तो नहीं बनाने देंगे। इसी तरह से मेरा मैक स्टूडियो फ्राई हो गया, कंप्लीटली लॉजिक बोर्ड उसका ख़त्म हो गया, सारा डेटा भी लॉस हो गया, बट फाइनली एप्पल वालों ने मुझे मेरा सिस्टम वापस दे दिया और हम वापस से शुरू कर सकते हैं चाय और Code की जर्नी को। तो इसी के साथ कंटिन्यू करते हैं हमारी html की जर्नी को। आज हम हमारे html की जर्नी में देखेंगे हेड सेक्शन को, जिसको बोलते हैं मेटा डेटा सेक्शन। अब ये मेटा डेटा क्या है? डेटा के बारे में डेटा, इसी को मेटा डेटा बोलते हैं। जैसे कि आपका डेटा कितने साइज़ का है, कब क्रिएट हुआ था, कब मॉडिफाई हुआ था, ये सब डेटा के बारे में इंफॉर्मेशन है। इसी तरह से हमारे जो html page होता है उसके अंदर भी काफ़ी इंफॉर्मेशन होती है। ये पेज किस ऑथर ने बनाया था, किस काम के लिए बनाया था, इस पेज की स्टाइल शीट कहाँ होगी, कितना ये जूम इन होगा, जूम आउट होगा, ये सारी इन्फॉर्मेशन होती है उसकी मेटा के अंदर, जिसको हम बोलते हैं हेड। तो देखते हैं, छोटा सा डिस्कशन करते हैं उसके बारे में। काफ़ी इंटरेस्टिंग डिस्कशन है, थोड़ा सा आपको डॉक्यूमेंटेशन पढ़ना वापस से सिखाऊंगा। तो पुरानी फाइल्स तो सारी ख़राब हो गई है या करप्ट हो गई है, एप्पल वालों ने सब उड़ा दी है। अभी हमारे पास जितनी है तो हम फ्रेश स्टार्ट करते हैं हेड से। बाकी सारी फाइल्स अगर कोई साथ में काम कर रहा हो तो प्लीज़ मुझे मेल कर दीजिएगा, वरना मुझे ही लिखनी पड़ेगी। तो हमने देखा था एक्सक्लेमेटरी टैब करके और हम सिंपली एक फ़ाइल यहाँ पे ले सकते हैं जो कि हमने ले ली है। और ये जितना भी सेक्शन है ये हमने थोड़ा सा इग्नोर कर दिया था, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही। <laughs> तो आज हम इसी के बारे में डिटेल देखेंगे। अब इसके बारे में डिटेल देखने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक एच वन टैग लेते हैं क्योंकि ये काम में आने वाला है अभी। और हम क्या करते हैं, लॉरम के ट्वेंटी वर्ड्स इसके अंदर ऐड कर देते हैं। तो ट्वेंटी लिख के टैब प्रेस करिए, ट्वेंटी वर्ड्स आपको यहाँ मिल गए हैं। एक पैराग्राफ के अंदर हम टू हंड्रेड वर्ड्स ऐड कर देते हैं लॉरम के, तो टू हंड्रेड लिख के टैब कर देते हैं। अब हमारे पेज में कुछ कंटेंट है ताकि हम उसके बारे में और डिटेल जान पाएँ। तो देखते हैं, धीरे धीरे स्टार्ट करते हैं कि एक्चुअली में क्या-क्या कंटेंट हमारे लिए यूजफुल और मीनिंगफुल होता है। तो सबसे पहले सब कुछ डिलीट कर दीजिए क्योंकि यही बेस्ट तरीका है पढ़ने के लिए। ओके, तो जो आपका हेड है ये काफ़ी सारी मेटा इन्फॉर्मेशन अपने साथ रखता है, जिसमें से सबसे एक ज़रूरी जो इन्फॉर्मेशन है वो है आपका टाइटल। टाइटल हमने ऑलरेडी देख लिया है कि जो भी पेज होता है उसका जो टैब होता है उसके अंदर ये इन्फॉर्मेशन आती है। जब आप और एडवांस डायनामिक वेबसाइट्स बनाएंगे तब आपको लगेगा कि यहाँ पे भी हम वेरिएबल्स ऐड कर सकते हैं ताकि जैसे कोई भी यूज़र कोई नए पेज पे जाए तो उसको प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन वहाँ पे आ जाए और गूगल सर्च में भी ईजिली होता है। तो यहाँ पे हम ऐड करते हैं टाइटल ऑफ द पेज. अब इसको हम सेव करके राइट क्लिक और ओपन करते हैं लाइव सर्वर में। तो ये हमारा लाइव सर्वर ओपन हो गया है। तो इस तरह से हमारा ये title, title of the page top पे हमें दिखाई दे गया है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, अब ये पूरा का पूरा पेज एकदम वाइट है। ऑब्वियस ही बात है, आपकी आंखों में थोड़ी सी परेशानी हो रही होगी कि यार इतना वाइट पेज तो नहीं देखना है। तो जो और चीज़ें सपोर्ट करता है, दूसरी जो चीज़ सपोर्ट होती है यहाँ पे वो है स्टाइल, यानी कि आप डायरेक्टली स्टाइलिंग लिख सकते हैं। जैसे मुझे करना है बॉडी को टारगेट, हम सी एस एस के दौरान पढ़ेंगे इन सब चीज़ों को और डिटेल में। अभी मैं लिखता हूँ बी जी सी यानी कि बैकग्राउंड कलर, और आप सभी को पता है four one four one four one colour को हम यूज़ करेंगे। और कलर भी हम लिख लेते हैं ताकि हमारा जो टेक्स्ट कलर है वो भी वाइट हो जाए, या एलिस ब्लू वाइट ही ले लेते हैं, ज़्यादा बेटर रहेगा।
तो हम वापस से यहाँ जाते हैं तो ऑब्वियसली बात है अभी एक और टैग हमारा यहाँ पे सपोर्ट हो गया। पर इतने ये किस तरह के और कितने टैग्स हैं जो सपोर्ट होते हैं? ज़्यादा नहीं है, इस वीडियो में हम सारे डिस्कस कर लेंगे। एक हमने जो और देखा है कि कई बार हम क्या करते हैं, अपनी पूरी जितनी स्टाइलिंग है वो एक सेपरेट फाइल में रख देते हैं। जैसे सपोज करिए ये वाला पूरा जो स्टाइलिंग है मुझे लिखना है हेड डॉट सी एस एस में, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से लिखा कि ये जितनी भी स्टाइलिंग है इसको कर देते हैं कट या कॉपी कर लेते हैं ताकि मैं इसको लेटर ऑन कमेंट कर पाऊँ, ताकि आपको और डिटेल बता सकूँ। ये मैंने कमेंट कर दिया। वही सेम शॉर्टकट है कंट्रोल और स्लैश विंडोज़ के लिए, कमांड और स्लैश मैक के लिए। तो मैंने यहाँ से कॉपी किया, सारा वैल्यूज़ यहाँ पेस्ट कर दिया। अब मुझे इस डॉक्यूमेंट को बताना पड़ेगा कि एक्चुअली मैं कहाँ से अपनी स्टाइलिंग उठाऊँ। तो उसके लिए जो हमारे पास टैग आता है वो है लिंक। अब लिंक के साथ आप क्या करिए, एमिट के अंदर कोलन और सी एस एस लिखिए, तो आपको एक और यहाँ पे टैग मिल जाएगा जो कि होगा रेल। ये रेल होता है रिलेशनशिप का टैग। अब रिलेशनशिप क्या है आपका उस फाइल के साथ, ये आपको लिखना पड़ेगा। जैसे मैं अभी फाइल जो यूज़ कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ हेड। अभी मैंने मेरी फाइल जो है वो सेम डायरेक्टरी में, तो हेड डॉट सी एस एस लिख के भी काम चल जाएगा, बट जब आप सर्वर पे अपलोड करेंगे तो हो सकता है शायद आपको प्रॉब्लम दे, तो आप इसको डॉट स्लैश लिख दीजिए ताकि करंट डायरेक्टरी, इस डॉट का मतलब है ये जो रूट डायरेक्टरी है वो, और उसके अंदर स्लैश के अंदर एक head dot C S S file है, तो ये थोड़ा सा बेटर अप्रोच रहता है। उसके बाद आपका रिलेशन, तो रिलेशन टैग को जब आप और देखेंगे कि आपका रिलेशनशिप क्या है डॉक्यूमेंट के साथ, ये स्टाइल शीट है या फिर ये स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट्स है इसके अंदर कुछ जावा स्क्रिप्ट की या कुछ और भी है, तो एट्रीब्यूट्स और भी आ सकते हैं। आप इसको जब खोलेंगे तो आप देखिए हम जाते हैं यहाँ पे, तो आपको और भी टाइप के यहाँ पे लिंक्स मिलेंगे कि अल्टरनेट्स क्या है, एच रेफ लैंग्स, मीडिया, बहुत सारे और भी टैग्स हैं, ज़्यादातर आप यूज़ नहीं करेंगे और इनके बारे में डिस्कशन भी नहीं होता है, बट ये रिलेशनशिप को डिनोट करता है। तो इसी तरह से हमारा सी एस एस ऐड हो गया, बस इतना सा ही काम है इसके अंदर। उसके बाद हमारे कुछ मेटा टैग्स आते हैं। ज़्यादा मेटा टैग्स तो मैं यहाँ डिस्कस नहीं करूँगा क्योंकि बहुत सारे हैं, बट कुछ जो बेसिक आपको पता होने चाहिए वो मैं ज़रूर डिस्कस करूँगा। तो एक जो हमारा मेटा टैग है वो है कैरेक्टर सेट्स का। तो जैसे ही आप कैरेक्टर सेट्स लिखेंगे, उप्स, डायरेक्ट ही लिख देता हूँ, तो ये हमारा मेटा टैग है, इसको हमने एंड कर दिया। तो सबसे पहला हमारा जो मेटा टैग है जो आपको पढ़ना चाहिए वो है कैरेक्टर सेट्स। अब कैरेक्टर सेट्स क्यों इंपॉर्टेंट है? जब आप यू टी एफ एट लिखेंगे या यू टी एफ सिक्सटीन, कई बार बहुत सारे वेब पेजेस हैं, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कुछ हमारे पास गूगल पे डायरेक्टली आते हैं कि जैसे मुझे इमोजी कॉपी करना है तो इमोजी कॉपी, तो यहाँ से मैं गेट इमोजी डॉट कॉम से ये अपने इमोजीज कॉपी कर सकता हूँ। अब अगर आपका वेब पेज है जो कि सपोर्ट करना चाहता है कि इन इमोजीज को कॉपी करना है मुझे या इनको सपोर्ट करना है, तो यू टी एफ एट में ये सपोर्ट नहीं होता है या बहुत मुश्किल से होता है। तो जब आप इसका व्यू पेज सोर्स देखेंगे यहाँ पे तो आपको दिखेगा कि देखिए यहाँ पे यू टी एफ एट ही इन्होंने लिख रखा है, लेकिन ये कोई अच्छा तरीका नहीं है, क्योंकि अगर आपको ऑफिशियली सपोर्ट चाहिए तो आपको यू टी एफ सिक्सटीन पे जाना पड़ेगा। यहाँ पे इमोजीज में काम चल गया, बट और लैंग्वेजेस जैसे आती है, जापानीज़ कैरेक्टर्स हैं, जिन कैरेक्टर्स के ऊपर टिल्डे साइन होता है, स्पेशली स्पेनिश, वहाँ पे तो यू टी एफ एट लिखने का मतलब है जैसे ही आप कॉपी पेस्ट करेंगे बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएगी। तो कभी-कभी चल भी जाता है, जैसा कि आपने देखा html बहुत ही फॉरगिविंग लैंग्वेज है। तो इस तरह से अगर आप कर रहे हैं तो वहाँ पे आप यू टी एफ एट की जगह यू टी एफ सिक्सटीन लिखें। अब ये कैप्स में लिखना ज़रूरी नहीं है, बट अच्छा लगता है, सभी लिखते हैं तो हमने भी लिख दिया है यू टी एफ सिक्सटीन। तो ये तो हो गया हमारा बेसिक सबसे पहला मेटा टैग्स। और भी मेटा टैग्स अवेलेबल है गूगल पे, कुछ मैं आपको इनके बारे में बताता हूँ। एक और जो मेटा टैग है वो है कीवर्ड्स का। तो मेटा कोलन कीवर्ड्स, नहीं यहाँ पे ये नहीं करेगा सजेस्ट इसको, तो हम इसको यहाँ पे लिखते हैं इस तरह से, वापस से बैक जाते हैं मेटा टैग, या शायद मुझे शॉर्टकट याद नहीं है इसलिए, <laughs> पर ठीक है चलता है इतना तो। तो मेटा टैग जो दूसरा है वो है हमारे पास कीवर्ड का। तो आपको जितने भी मेटा टैग्स मिलेंगे तो उनके सबके कुछ एट्रीब्यूट्स होते हैं। जैसे यहाँ पे एट्रीब्यूट है कैरेक्टर सेट, बाकी जितने भी मेटा सेट्स हैं उनके अंदर सब वैल्यूज़ होगी आपकी नेम और उसका कंटेंट ज़्यादातर के अंदर ही होता है। तो जैसे मैंने यहाँ पे पहला नेम किया कि इस एट्रीब्यूट का नेम है वो है कीवर्ड्स, कीवर्ड्स। तो इसके अंदर मेरा जो कंटेंट होगा वो मेरे को सारे कीवर्ड्स ऐड करने पड़ेंगे। जैसे आप बना रहे हैं ये html की सीरीज़, या फिर आप बना रहे हैं यहाँ पे वेब डेव की सीरीज़, तो आपको कॉमा सेपरेटेड वेब, तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। अब ये हमने जब पढ़ लिया है तो उसके बाद बाकी के मेटा सेट्स पढ़ना बहुत ही ईजी है, क्योंकि इसका जो सिंटैक्स है वो अपने आप में एक अलग है, क्योंकि कैरेक्टर सेट है। बाकी सबका सिंटैक्स ऑलमोस्ट सेम है, उनके कुछ नेम की वैल्यूज़ होती है और उनके कुछ कंटेंट की वैल्यू होती है। जैसे कि हम जाते हैं वापस से मेटा के अंदर, आपने कीवर्ड्स लिख दिया है, अब आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिख दीजिए, डिस्क्रिप्शन, और डिस्क्रिप्शन आपको जो भी ऐड करना है, this is a web page tutorial, tutorial, तो इस तरह से आप लिखते जाते हैं। आपको और भी चाहिए और बाकी सबका देखने के लिए ऑब्वियसली बात है गूगल करना ही पड़ेगा, याद किसी को नहीं रहता। कुछ यहाँ पे और टैग्स भी आते हैं जिनके बारे में हालांकि आपको जानने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी मैं बता देता हूँ। कई बार क्या होता है, आपका वेब पेज काफ़ी स्पीडली रिफ़्रेश होना चाहिए। ज़्यादातर हम ये काम जावास्क्रिप्ट से ही करना पसंद करते हैं क्योंकि वो ज़्यादा रिलायबल है, लेकिन फिर भी अगर आपको करना है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक दूसरा आप कैरेक्टर सेट्स ऐड कर सकते हैं जिसका नाम नेम नहीं है, वो कुछ इस तरह से लिखा जाता है H T T P dash equivalent, oops, H T T P dash, yup, और इसके अंदर आपको लिखना पड़ता है कि रिफ्रेश, और बाकी तो आप एम डी एन डॉक्स पे जाके देख ही सकते हैं।
रिफ्रेश, और उसके बाद कंटेंट के अंदर आपको लिखना पड़ता है एक वैल्यू जो कि है सेकंड्स के अंदर। तो जैसे आपने लिखा, अब आइडियली टेक्निकली ये पेज ऑटोमेटिकली रिफ्रेश होना चाहिए थर्टी सेकंड में, बट क्योंकि ज़्यादातर वेबसाइट्स इतनी कंट्रोल नहीं होती है html से आजकल के वेब सर्वर में, तो इसलिए ये मेटा टैग आपको रेयरली कभी कभार दिखेगा। ये सारे काम हम जावास्क्रिप्ट से पसंद करते हैं देखना। अच्छा, ये तो हो गया हमारा बेसिक। अब आपको मैं एक और चीज़ बताता हूँ। एक टैग आपने देखा होगा जो कि जैसे ही आप कुछ भी नया वेबसाइट या कुछ ये डिफाइन करते हैं, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे आपको डिफाइन करके दिखाता हूँ और उस टैग को लेता हूँ। जैसे ही आप एक्सक्लेमेटरी और टैब करते हैं, आपको हमेशा से एक मेटा टैग ज़रूर दिखा है जो कि ये है, और इसके बारे में ऑब्वियसली डिस्कशन बहुत सारे लोग करना चाहते हैं, तो चलिए हम भी कर लेते हैं थोड़ा सा डिस्कशन। इसको करते हैं कट, इसकी हमें अब ज़रूरत नहीं है तो रिमूव करते हैं और वापस से ऊपर जाते हैं और इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो ये जो मेटा टैग है ये सब लोगों को बहुत परेशान करता है। देखने में बड़ा ही सिंपल है कि आप जैसे ही व्यू पोर्ट यहाँ पे लिख देंगे, कंटेंट का आपने मिनिमम डिवाइस विड्थ लिख दिया और स्केल। तो बेसिकली ये जो मेटा टैग है डिफाइन करता है कि आपका जो जितना भी स्केल है डिवाइस का, आपका टैबलेट है या स्क्रीन है, उस पर उसका इनिशियल स्केल कितना होना चाहिए, यानी कि जूम कितना होना चाहिए। अब लोग क्या करते हैं, यहाँ पे आते हैं और लिखते हैं ठीक है मैं इस इनिशियल स्केल टू कर देता हूँ, सेव करता हूँ। तो टेक्निकली तो जब भी मैं वेबसाइट पे जाऊँगा तो स्केल टू होना चाहिए, तो जूम आउट जूम इन होना चाहिए, और यहाँ पे जाके देखते हैं तो जूम इन तो हुआ ही नहीं है। तो प्रॉब्लम आती है कि इस टैग को समझा कैसे जाए। जब भी कोई पूछता है कि ठीक है ठीक है आपने बोला कि कंटेंट विड्थ जो है डिवाइस की विड्थ हमें लेनी है और उसका इनिशियल स्केल 2.0 करना है, पर ये तो हुआ ही नहीं यहाँ पे। तो इसको समझने के लिए हमें एक्चुअली में पढ़ना पड़ेगा थोड़ा सा एम डी एन डॉक्स को। ये जो स्पेशली मेटा टैग है ये बना है मोबाइल डिवाइसेस के लिए, आपका कंटेंट मोबाइल डिवाइसेस पे, क्योंकि जो स्क्रीन है उस पर ऑलरेडी आपका html अच्छे से चल रहा था। इस पर्टिकुलर मेटा टैग का इंपैक्ट देखने के लिए आपको जाना पड़ेगा, राइट क्लिक करिए, इंस्पेक्ट में जाइए क्रोम के अंदर, और यहाँ पे आपको एक छोटा सा आइकन मिलेगा जो कि आपके डिवाइसेस के लिए होता है। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आप अपना डिवाइस चूज़ कर सकते हैं कि आपको फ़ोन चूज़ करना है या कोई कस्टमाइज आपको हाइट एंड विड्थ चूज़ करनी है। जैसे हम चूज़ कर लेते हैं यहाँ पे आईफोन 12 प्रो। अब हमने देखा आईफोन 12 प्रो पे ऐसा मेरा कंटेंट दिखता है। अच्छा ठीक है, सारा पेज मुझे दिखाई दे रहा है, जितना भी मेरे पास पैराग्राफ टैग है सब कुछ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन इम्पैक्ट आपको तब दिखेगा जब आप इस टैग को हटा देंगे। जैसे ही आप इसको हटा देंगे, सेव करेंगे, अब देखिए कंटेंट दिख रहा है, काफ़ी सारा कंटेंट हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल में भी आ गया है, कंटेंट पढ़ने में इतनी आसानी भी नहीं हो रही है। तो यहाँ पे जाके आपको इस डिवाइस का इम्पैक्ट पता लगता है, इस मेटा टैग का, कि कैसे ये मेटा टैग इंपॉर्टेंट है। और इसी दौरान जब आप यहाँ पे जाएंगे और टू एक्स करेंगे इसको, स्केल टू एक्स, तो इसको रिफ्रेश करता हूँ मैं, तो अब आप देखेंगे अभी भी कोई इंपैक्ट नहीं आया, लेकिन एक्चुअली में वहाँ पे टू एक्स करने से कोई इंपैक्ट आपको नहीं दिखेगा। इसका रेंज आपको देखने के लिए आप इसको टू की जगह ज़ीरो पॉइंट वन का इफेक्ट देखिए, अभी हमारे पास इतना जूम इन है और इसके बाद आप इफेक्ट देखिए 0.9 का। तो ऐसी बात नहीं है कि वो काम नहीं करता, उसकी बस रेंज अलग है, आप जाके मन मर्जी से नंबर वहाँ पे नहीं लिख सकते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं है, ये जो इनिशियल स्केल है इसके साथ साथ और भी स्केल्स आती है। तो अब हम क्या करेंगे, हमें पता है कि हमें देखना है ये व्यू पोर्ट। तो व्यू पोर्ट के बारे में हम देखेंगे थोड़ा सा। तो व्यू पोर्ट HTML और हम जाएंगे MDN के पास और देखेंगे कि आपके पास और कितने टैग्स हैं और कितनी प्रॉपर्टीज़ आपके पास हैं। तो व्यू पोर्ट बेसिक्स, यहाँ पे आपको पूरा बेसिक्स बता दिया जाएगा कि किस तरह से व्यू पोर्ट काम में आता है, कि कोई भी एक डिवाइस है उसका इनिशियल स्केल कितना होना चाहिए, ये सब हम डिफाइन करते हैं। जैसे विड्थ 60% है तो 100% व्यू पोर्ट विड्थ, मिनिमम 1 है, मैक्सिमम 1000 भी हो सकता है, तो डिपेंड करता है परसेंटेज के हिसाब से। उसके अलावा हम जो यहाँ पे टैग देख रहे हैं, ऐसा नहीं है और भी टैग है, और टैग नहीं है, और भी टैग है। इनिशियल स्केल पे अभी हम बात कर रहे हैं, तो ये हमारा इनिशियल स्केल है। इसका वैल्यू मिनिमम 0.1 और मैक्सिमम 10 तक जाता है, लेकिन 1 के बाद जाने पे ऐसा नहीं है कि वो बहुत ज़्यादा जूम इन कर देता है, ब्राउज़र भी थोड़ा सा अपना दिमाग वहाँ पे यूज़ करता है। बट हाँ, 0.1 से 1 में जाते हैं तो आपको डिफरेंस काफ़ी देखने को मिलता है। पर आप मैक्सिमम स्केल भी डिफाइन कर सकते हैं, यूज़र स्केल भी डिफाइन कर सकते हैं और इंटरैक्टिविटी भी डिफाइन कर सकते हैं। ये जो यूज़र स्केल होता है, इसी में जब आप कई बार जाते हैं वेबसाइट पे, आप जूम इन करके देख पाते हैं, कुछ में नहीं देख पाते हैं, यही सारा आपके हेड और मेटा टैग से कंट्रोल होता है। तो ये आपका सबसे पहले बेसिक्स है कि किस तरह से काम करेगा। अब इतना ही नहीं है, ये जो आपका हेड है इसके अंदर सिर्फ इतना ही नहीं कि मेटा टैग्स भी है। कई बार आप देखेंगे कि आप कुछ स्क्रिप्ट भी लोड करते हैं इसके अंदर। कुछ हमारे पास जावा स्क्रिप्ट इस तरह की होती है कि पेज लोड होने से पहले ही मैं वो स्क्रिप्ट्स पेज के अंदर इंजेक्ट करना चाहता हूँ ताकि इंटरैक्टिविटी मोमेंट हमारा कोई भी एलिमेंट लोड हो गया वहीं से ऐड हो जाए। तो डिपेंड आप क्या करना चाहते हैं, ऐसा कोई राइट और रॉन्ग नहीं है कि स्क्रिप्ट हमेशा एंड में ही आते हैं, नहीं ऐसा नहीं है। आप क्या काम करवाना चाहते हैं अपने HTML page से, उस बेसिस पे आती है। तो ये स्क्रिप्ट हमारे पास यहाँ पे आता है। अब इसके अलावा एक छोटा सा मैं आपको असाइनमेंट भी देता हूँ थोड़ा सा रिसर्च करने के लिए। इसके अंदर हमारे पास HTML के अंदर हम यहाँ पे जाते हैं और एक बेस टैग भी है, बेस मेटा। तो यहाँ पे बेस टैग पे आप जाएंगे, आ, जो कि मेटा टैग का ही एक सॉर्ट ऑफ पार्ट है। एक्चुअली में इसको बेस टैग ही बोला जाता है वैसे तो। तो यहाँ पे हम जाते हैं बेस पे ही, बेस टैग ये रहा। तो जब आप बेस टैग पे जाएंगे तो थोड़ा सा मैं चाहता हूँ आप बेस टैग के बारे में डिटेल पढ़ें। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टैग है और कई बार हमारे जो लोकेशंस है इमेजेस की या उन सब की, उन सबको काफ़ी हेल्प करता है। तो आपको क्या करना है, ये असाइनमेंट छोटा सा है लेकिन आपको करना ही है। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा एक वन लाइनर या टू लाइनर में कि बेस टैग कहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं, कैसे यूज़ कर सकते हैं और क्या उसके इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं। तो सब आपको यहीं से पढ़ना है, उसके बाद कमेंट सेक्शन में लिखना है। इससे थोड़ी सी आपकी भी प्रैक्टिस डेवलप होगी, सारा स्पून फीडिंग हो जाएगा तो मज़ा कैसे आएगा। बट इंपॉर्टेंट टैग है, आपको पढ़ना चाहिए। तो ठीक है, इतना ही हमारा है हेड के अंदर। HTML को भी डिटेल में हमने कर लिया है काफ़ी, अभी और भी थोड़ा सा बाकी है, पर इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।